नमस्कार दोस्तों, विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग SSC GD math का प्रैक्टिस सेट नंबर छः करेंगे। आप लोग दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न है। प्रश्न नंबर फोर्टी वन है दोस्तों, पहले सौ प्राकृत संख्याओं में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? तो दोस्तों
पहले सौ जो प्राकृत संख्याएं हैं इसमें कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, तो आपको दोस्तों ये ध्यान रखना है कि पहले सौ जो प्राकृत संख्या है इसमें अभाज्य संख्याओं की संख्या होती है पच्चीस। आप लोग दोस्तों अगर लिख के देखना चाहें तो आप लोग चेक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों अभाज्य संख्याएं, पहली अभाज्य संख्या कौन सी होती है, दो है दोस्तों, उसके बाद तीन है, पाँच है दोस्तों, सात है, उसके बाद ग्यारह हो गई, उसके बाद तेरह हो गई, सत्रह हो गई, उसके बाद दोस्तों उन्नीस हो गई, उन्नीस के बाद दोस्तों तेईस, तेईस के बाद दोस्तों फिर होगी उनतीस आपकी, उनतीस के बाद दोस्तों फिर हो जाएगी इकतीस, इकतीस के बाद दोस्तों सैंतीस हो गई, सैंतीस के बाद इकतालीस, उसके बाद दोस्तों तैंतालीस, उसके बाद दोस्तों हो गई सैंतालीस, सैंतालीस के बाद तिरपन हो जाएगी, तिरपन के बाद दोस्तों हो जाएगी फिर फिफ्टी नाइन, उनसठ हो जाएगी दोस्तों, उनसठ के बाद दोस्तों इकसठ, सिक्सटी वन हो जाएगी, फिर दोस्तों हो जाएगी सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन, उसके बाद दोस्तों सेवेंटी वन, सेवेंटी वन, उसके बाद दोस्तों सेवेंटी थ्री हो जाएगी, सेवेंटी थ्री, उसके बाद सेवेंटी नाइन, फिर दोस्तों हो जाएगी एट्टी थ्री और उसके बाद एट्टी नाइन और फिर नाइन्टी सेवन। ये दोस्तों सौ जो पहले सौ प्राकृत संख्याओं संख्याएं उसमें अभाज्य संख्याएं तो दोस्तों गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। तो दोस्तों जो कुल अभाज्य संख्याएं होंगी सौ शुरुआती सौ प्राकृत संख्याओं में तो उनकी संख्या होगी पच्चीस। आगे देखिएगा दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बयालीस। देखिएगा दोस्तों इसको सॉल्व करना है आपको, तो सॉल्व दोस्तों आप लोग कीजिएगा, देखिए देखिएगा दोस्तों ये दोस्तों पच्चीस सौ पच्चीस सौ पचास माइनस ब्रैकेट लगा है पाँच सौ दस माइनस मंझला ब्रैकेट लगा है दो सौ सत्तर, फिर माइनस तो छोटा ब्रैकेट है इसमें दोस्तों नब्बे माइनस अस्सी और प्लस सत्तर। तो दोस्तों नब्बे और सत्तर को प्लस के प्लस के हैं दोस्तों, इनको जोड़ लेंगे तो हो जाएगा कितना, नौ सात सोलह, तो दोस्तों हो जाएगा एक सौ साठ माइनस अस्सी। उसके बाद दोस्तों देखिएगा उसके बाद एक सौ साठ से जब अस्सी जाएंगे क्या बचेगा, इसमें दोस्तों हमारा बचेगा पच्चीस सौ पचास माइनस पाँच सौ दस, उसके बाद दोस्तों माइनस दो सौ सत्तर से एक सौ साठ से अस्सी जाएगा तो अस्सी बचेगा। अब दोस्तों इसको सॉल्व करेंगे, जब दो सौ सत्तर से जब अस्सी माइनस करेंगे तब बचेगा हमारा एक सौ नब्बे। ये दोस्तों पाँच सौ दस माइनस उसके आगे दोस्तों पच्चीस सौ पचास, तो पाँच सौ दस से जब दोस्तों एक सौ नब्बे जाएगा तब क्या बचेगा, बचेगा दोस्तों दो एक तीन, तीन सौ बीस और माइनस पच्चीस सौ पचास माइनस तीन सौ बीस। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आएगा, आंसर हमारा आएगा बाईस सौ तीस। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर जो बी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा, बाईस सौ तीस। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे सोलह, चौबीस, छत्तीस तथा चौवन से विभाजित करने पर शेष क्रमशः बारह, बीस, बत्तीस और पचास बचता है। तो दोस्तों ऐसे प्रश्न में हमें क्या करना पड़ता है, पहले हम लोग देखते हैं कि जो शेष हमें, शेष जो बच रहा है और जो हमें संख्या दी हुई है, संख्या हमारी है सोलह, चौबीस, उसके बाद छत्तीस और चौवन, ये हमारी संख्या है। शेष क्या है बारह, उसके बाद बीस, उसके बाद बत्तीस, पचास। तो हमें देखता, देखना दोस्तों ये होता है कि शेष जो है वह सभी में कॉमन बच रहा है या भिन्न भिन्न है। तो दोस्तों देखिएगा सोलह से बारह शेष बच, बच रहा था तो इससे दोस्तों अंतर कितना आएगा चार। ये दोस्तों इसका भी अंतर चार है, इसका भी दोस्तों अंतर चार है, इसका भी अंतर चार है। तो दोस्तों ये सभी में कॉमन जो शेष बच रहा है, तो अब हम लोग जो ये संख्या दी है सोलह, चौबीस, छत्तीस, चौवन, इसका एलसीएम लेकर और उससे माइनस चार कर देंगे। जो हमें ये कॉमन शेष बचा है इसे हमें घटाना होता है। उसके बाद दोस्तों हमारी संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो सोलह, चौबीस, छत्तीस और चौवन इसका एलसीएम आप लोग निकालेंगे तो एलसीएम दोस्तों इसका आएगा चार सौ बत्तीस। इसका आप लोग एलसीएम दोस्तों निकालना जानते होंगे, तो एलसीएम निकाल लीजिएगा, एलसीएम आएगा चार सौ बत्तीस। तो दोस्तों चार सौ बत्तीस इसमें जो कॉमन जो दोस्तों शेष बचा था तो वह था हमारा चार। इससे दोस्तों चार सौ बत्तीस से जब चार माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा दो चार सौ अट्ठाईस। यही दोस्तों हमारा आंसर होगा। तो वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है, तो चार सौ अट्ठाईस है, जिसमें दोस्तों सोलह, चौबीस और छत्तीस, चौवन से विभाजित करने के बाद शेष क्रमशः बारह, बीस, बत्तीस और पचास बचेगा। तो चार सौ अट्ठाईस वह संख्या है। ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर जो सी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है, किसी संख्या का दोस्तों प्रश्न नंबर चौवालीस है, किसी संख्या का आठवां हिस्सा उसके कितने प्रतिशत के बराबर है? तो दोस्तों किसी संख्या का आठवां हिस्सा, तो हमने माना संख्या संख्या दोस्तों हमारी हो गई एक्स, उसका आठवां हिस्सा, तो आठवां हिस्सा होगा एक्स बटा आठ। तो कह रहा है यह उसके कितने प्रतिशत के बराबर है, तो एक्स बटा आठ एक्स के कितने प्रतिशत के बराबर है, बटा एक्स इंटू हंड्रेड। तो दोस्तों एक्स ऊपर चला जाएगा तो एक्स बटा आठ इंटू एक्स हो जाएगा इंटू हंड्रेड, तो एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा। जब आठ से सौ को भाग भाग करेंगे तो आंसर क्या आएगा, बारह पॉइंट पाँच। दोस्तों बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत के बराबर होगा, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर जो ए है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न है प्रश्न number forty five. Forty five number दोस्तों है, उनतालीस सौ को एल के जे के बीच दोस्तों अनुपात दिया है एक, एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा चार के अनुपात में विभाजित करने पर के को कितनी राशि प्राप्त होगी। तो दोस्तों इसका अनुपात जो है, अनुपात को पहले सरल कर लेंगे हम लोग, एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा चार, तो चार तीन और दो इसका एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम आएगा बारह। तो दोस्तों बारह एलसीएम आएगा, तो उसको अनुपात को सरल करेंगे, दो से छः बार जाएगा, तीन से चार बार जाएगा, चार से तीन बार जाएगा, तो ये अनुपात हमारा कितना आ गया, छः चार तीन। अब कह रहा है कि उनतालीस सौ राशि है, इसमें दोस्तों विभाजित करने पर के की कितनी राशि प्राप्त होगी, के की राशि हमें प्राप्त करना है, तो अनुपात है किसका, एल के और जे का। तो दोस्तों के का अनुपात कितना है, चार, चार दोस्तों टोटल वैल्यू कितनी है, छः चार दस तीन तेरह, टोटल वैल्यू है तेरह। तो दोस्तों के की राशि ज्ञात करने के लिए के बराबर के की वैल्यू है चार, कुल वैल्यू है तेरह, और दोस्तों जो कुल अमाउंट कितना है तो उनतालीस सौ, तेरह से दोस्तों तीन बार जाएगा, तेरह तीन उनतालीस, तो के की वैल्यू कितनी आ गई, चार तिया बारह सौ, के की जो वैल्यू है वह बारह सौ होगी। ऑप्शन नंबर जो सी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, एक जो ये अनुपात दिया है दोस्तों हम लोगों ने इसे सरल कर लिया। सरल करने के लिए दोस्तों जो, जो दोस्तों हर है उसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम से दोस्तों हम लोग इसका अनुपात जो है चेंज करेंगे। और हमसे पूछा था दोस्तों के का, के की राशि, तो के का अनुपात है चार, चार कुल वैल्यू कितनी है तो छः चार दस तीन तेरह, तो चार बटा तेरह इंटू दोस्तों अमाउंट उनतालीस सौ था, विभाजित करने पर दोस्तों हमारा आंसर आ जाएगा बारह सौ रुपये। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर फोर्टी सिक्स।
सूरज के पास पचास पैसे, एक रुपये और पाँच के सिक्के आठ अनुपात पाँच अनुपात नौ के अनुपात में हैं। सूरज के पास कुल राशि छः सौ अड़तालीस है, उसके पास पचास पैसे के कितने सिक्के हैं? तो दोस्तों पचास पैसे के और एक रुपये के, उसके बाद पाँच रुपये के सिक्के कितने हैं? आठ अनुपात पाँच अनुपात नौ। तो दोस्तों उसके बाद हमें पैसे जो हैं वह रुपए में दिए हुए हैं, तो हमें दोस्तों इसकी कुल वैल्यू प्रत्येक जो सिक्के हैं, चाहे वो पचास पैसे के हों, एक रुपये के हों और पाँच रुपये के, प्रत्येक की दोस्तों कुल वैल्यू निकालनी है, वो भी रुपए में। तो अब दोस्तों पचास पैसे के आठ सिक्के होंगे जो, तो दोस्तों कितने रुपए हो जाएंगे? रुपए हो जाएंगे चार। पाँच रुपए के दोस्तों, सॉरी दोस्तों, अगर एक रुपए के पाँच सिक्के हैं तो कुल वैल्यू कितनी होगी? पाँच रुपये। उसके बाद दोस्तों पाँच रुपए के अगर नौ सिक्के होंगे, कुल वैल्यू कितनी होगी? कुल वैल्यू होगी पैंतालीस। तो अब हम लोग दोस्तों जोड़ेंगे, कितना आएगा इसका कुल मान? पैंतालीस पाँच पचास चार चौवन। हमें ज्ञात क्या क्या करना है दोस्तों? ज्ञात करना है पचास पैसे के सिक्के। तो पचास पैसे के सिक्कों का कुल मान क्या है? ये दोस्तों कुल मान हमें प्राप्त है, कुल मान है चार। तो दोस्तों रुपए कुल कितने? छः सौ अड़तालीस, चार बटे चौवन इंटू छः सौ अड़तालीस। ज्ञात इसको दोस्तों विभाजित करेंगे तो इसको कैंसिल करें पहले दो से सत्ताईस, ये दो दूना चार, उसके बाद दोस्तों ये जाएगा सत्ताईस से विभाजित करें इसको तो तीन से करें, तीन नाम सत्ताईस, तीन दूना छः, तीन एकम तीन, छः अठारह, नौ से दोस्तों विभाजित कीजिएगा, नौ दूनी अठारह और नौ चौक छत्तीस, तो चौबीस इंटू टू यानी अड़तालीस। यानी दोस्तों जो पचास पैसे के सिक्के हैं इनका कुल मान है अड़तालीस रुपये, क्योंकि दोस्तों ये जो अनुपात जो हमें दिया हुआ था ये हमें अनुपात प्राप्त प्राप्त हुआ है कुल मान का। जो सिक्के हैं पचास पैसे, एक रुपये और पाँच रुपये के, उनका दोस्तों कुल मान हमें यह प्राप्त हुआ था चार चार रुपये। दोस्तों पचास पैसे के सिक्कों का कुल मान चार रुपये था, एक रुपये के सिक्कों का कुल मान पाँच रुपये था और पाँच रुपये के सिक्कों का कुल मान पैंतालीस रुपये था। तो यहाँ से जब हमने पचास पैसे के सिक्कों का कुल दोस्तों राशि ज्ञात की तो हमें प्राप्त हुई कि पचास पैसे के कुल रुपए उसके पास है अड़तालीस। तो हमें ज्ञात क्या क्या करना है? ज्ञात करना है हमें पचास पैसे के कुल कितने सिक्के हैं। तो एक रुपये में दोस्तों पचास पैसे के दो सिक्के होते हैं, तो अड़तालीस रुपये में कितने हो जाएंगे? अड़तालीस रुपये में हो जाएंगे छियानवे। तो दोस्तों ये पचास पैसे के उसके बाद छियानवे सिक्के हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर जो ए है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे दोस्तों देखिएगा, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर फोर्टी सेवन।
एक एक सौ दस मीटर लंबी ट्रेन किसी खंभे को बारह सेकंड में पार कर लेती है। ट्रेन की चाल दोस्तों हमें किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात करनी है। तो हम, हमने आपको दोस्तों बताया हुआ है कि किसी खंभे को या खड़े हुए व्यक्ति को पार करने में जो ट्रेन द्वारा दोस्तों दूरी जो तय की जाएगी वह स्वयं की लंबाई के बराबर तय की जाएगी। तो इसमें ट्रेन की लंबाई कितनी है? ट्रेन की दोस्तों लंबाई है 110 मीटर 110 मीटर। और समय क्या है? समय है दोस्तों 12 सेकेंड। तो यहाँ से दोस्तों ट्रेन की चाल ज्ञात करें, ट्रेन की चाल, ट्रेन की चाल क्या होगी? चाल होती है दोस्तों दूरी बटा समय, दूरी है 110 मीटर, चाल कितनी है, समय कितना है 12 सेकेंड। तो यहाँ से दोस्तों दो से छः बार जाएगा, ये आ जाएगा दो पंचे दो पचपन बटा छः। लेकिन चाल दोस्तों जो पचपन बटा छः दी हुई है यह हमें प्राप्त है मीटर पर सेकेंड में, मीटर पर सेकेंड में, क्योंकि दोस्तों दूरी जो थी मीटर में थी और समय हमें सेकेंड में ज्ञात था और हमें चाल दोस्तों ज्ञात करनी है किलोमीटर प्रति घंटे में। तो मैंने आपको बताया है कि मीटर प्रति सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटे में चेंज करने के लिए हमें क्या करना होता है, हमें दोस्तों अठारह बटा पाँच से गुणा करना पड़ता है। तो दोस्तों देखिएगा पाँच से कैंसिल करेंगे ग्यारह बार जाएगा, ये छः से तीन बार। तो यहाँ से हमें दोस्तों ट्रेन की जो चाल है किलोमीटर प्रति घंटे में प्राप्त हो गई। क्या आया आंसर? आंसर क्या आया दोस्तों? तैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर जो ए है दोस्तों यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 48। कार्यक्रमों के लिए दोस्तों गीता केक बनाती है। जन्मदिन की पार्टी के लिए उसने एक केक बनाया और इसे रुपये सात सौ में बेच दिया। केक बनाने के लिए सामग्री की लागत कीमत तीन सौ पचास रुपये थी। उसके उसके लाभ मार्जिन का प्रतिशत क्या है? उसने दोस्तों केक जो है उसकी केक की कीमत कितनी है? तीन सौ पचास रुपये लागत कीमत है और उसने केक बेचा कितने में? सात सौ रुपये में। यानी उसका दोस्तों क्रय मूल्य जो कास्ट प्राइस होगा दोस्तों वह तीन सौ पचास रुपये और उसका जो सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य है वह है सात सौ रुपये, सात सौ रुपये। तो दोस्तों उसे प्रॉफिट कितना होगा? प्रॉफिट, प्रॉफिट होगा दोस्तों साढ़े तीन सौ रुपये का। और पूछा है हमसे दोस्तों प्रॉफिट परसेंट कितना होगा, तो परसेंट होता था लाभ, लाभ होगा तीन सौ पचास रुपये बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है तीन सौ पचास रुपये इंटू हंड्रेड, तीन सौ पचास से तीन सौ पचास कैंसिल हो गया। तो दोस्तों जो लाभ प्रतिशत है उसका वह कितना है सौ प्रतिशत। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर जो सी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन।
फोर्टी नाइन नंबर दोस्तों है, एक पुराने फ़ोन को छः हज़ार तीन सौ साठ पर बेचने पर रंजिता को इसे कुछ वर्ष पहले खरीदने पर आई लागत से सैंतालीस प्रतिशत कम मूल्य प्राप्त हुआ। तेरह प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए रंजिता को इसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए था? तो दोस्तों ये दोस्तों सेलिंग प्राइस है छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये। इस पर कह रहा है कि फ़ोन बेचने पर रंजिता को कुछ वर्ष पहले खरीदने पर आई लागत से सैंतालीस प्रतिशत कम मूल्य प्राप्त हुआ है। तो दोस्तों तेरह प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए रंजिता को इसे कुल किस मूल्य पर बेचना पड़ेगा? तो दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पहले इसका जो है सेलिंग प्राइस या विक्रय मूल्य कितना है तो छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये। उसके बाद दोस्तों हम लोग मानते हैं क्रय मूल्य या कास्ट प्राइस इसकी एक्स रुपये थी। तो कुछ वर्ष पहले इसने खरीद जो ख़रीदा फ़ोन वह एक्स रुपये में ख़रीदा और उस समय दोस्तों जो उसकी लागत आई थी उससे अब ये जो सेलिंग प्राइस है वह सैंतालीस प्रतिशत कम है। तो कास्ट प्राइस दोस्तों एक्स रुपये थी और उससे दोस्तों जो ये दोस्तों सैंतालीस प्रतिशत कम मूल्य प्राप्त हुआ, यानी सौ माइनस सैंतालीस बटा सौ, यह किसके बराबर है? यह बराबर है छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये के। क्योंकि दोस्तों वो कह रहा है कि जो खरीदी गई, जब उसने फ़ोन ख़रीदा उसके बाद उस समय जो लागत आई उससे वर्तमान में सैंतालीस प्रतिशत का मूल्य उसे प्राप्त हो रहा है। तो यह दोस्तों एक्स इंटू हंड्रेड माइनस सैंतालीस बटा सौ, तो यहाँ से दोस्तों एक्स की वैल्यू हम लोग निकालेंगे, एक्स इंटू सौ से जब सैंतालीस माइनस होगा क्या आएगा, तिरपन बटा सौ। इधर दोस्तों छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये। इसको दोस्तों जब कैंसिल करेंगे तो ये जाएगा दोस्तों तिरपन से एक सौ बीस बार। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक्स बराबर आएगा बारह हज़ार। एक्स दोस्तों हमें एक्स बराबर बारह हज़ार जो प्राप्त हुआ, ये क्या प्राप्त हुआ, यह प्राप्त हुआ हमें क्रय मूल्य, कास्ट प्राइस। तो कास्ट प्राइस उसकी बारह हज़ार थी। अब कह रहा है कि तेरह प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए रंजिता को इसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए था। तो कास्ट प्राइस उसकी थी दोस्तों बारह हज़ार रुपये। अब उसे प्राप्त क्या करना है, एक सौ यानी दोस्तों तेरह प्रतिशत लाभ, तो यानी एक सौ तेरह बटा सौ, तो दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे। एक सौ बीस से दोस्तों एक सौ तेरह की जब आप गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा तेरह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये, तेरह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। यानी उसे दोस्तों तेरह प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए रंजिता को इसे तेरह हज़ार पाँच सौ साठ रुपये में बेचना चाहिए था। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर जो ए है दोस्तों यह बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें दोस्तों आप लोगों को कुछ नहीं करना था, आसान प्रश्न था, बस थोड़ा सोचना था कि उसने दोस्तों जो छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये में बेचा है और प्रश्न कह रहा है कि जब इस समय वर्तमान में उसने फ़ोन बेचा तो कुछ वर्ष पहले जब इसने फ़ोन ख़रीदा था उस समय जो इसकी लागत आई थी तो लागत से सैंतालीस प्रतिशत कम मूल्य है ये छः हज़ार तीन सौ साठ रुपये। तो हमने दोस्तों उसका क्रय मूल्य मान लिया एक्स रुपये था, एक्स से सैंतालीस प्रतिशत कम क्या है छः हज़ार तीन सौ साठ, तो हमने वही रखा एक्स से सैंतालीस प्रतिशत कम यानी तिरपन प्रतिशत, तो तिरपन प्रतिशत बराबर कितना है छः हज़ार तीन सौ साठ। यहाँ से दोस्तों हमें एक्स की वैल्यू प्राप्त हुई कितनी बारह हज़ार रुपये। और उसे दोस्तों कह रहा है कि तेरह प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए रंजीता को इसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए था, तो हमसे दोस्तों सेलिंग प्राइस पूछ रहा था, कास्ट प्राइस में प्राप्त हो चुका था, तो यहाँ से एक सौ तेरह प्रतिशत लाभ यानी एक सौ तेरह बटा सौ, तो दोस्तों हमें प्राप्त हुआ तेरह हज़ार पाँच सौ साठ। ऑप्शन नंबर जो ए है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा दोस्तों अगला प्रश्न है पचास नंबर प्रश्न। पचास नंबर प्रश्न है दोस्तों, पैंसठ रुपये में सूचीबद्ध की गई एक वस्तु को दो क्रमिक छूटों के बाद छप्पन रुपये छप्पन रुपये सोलह पैसे में खरीदा गया था। इसमें इसमें से पहली छूट दस प्रतिशत है, तो दूसरी छूट ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों बट्टे का प्रश्न है, जो सूचीबद्ध यानी अंकित मूल्य, अंकित मूल्य क्या है, अंकित मूल्य है दोस्तों पैंसठ रुपये। कह रहा है कि दो क्रमिक छूटों के बाद उसका सेलिंग प्राइस हुआ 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 छप्पन रुपये सोलह पैसे। तो एक छूट जो है दस प्रतिशत की थी, तो दूसरी छूट पूछ रहा है। तो हमने दोस्तों देखा कि पहली छूट दस प्रतिशत की थी तो यानी नब्बे बटा सौ, दूसरी छूट हमने माना कि एक्स रुपए की थी। दूसरी छूट जो है दोस्तों दोस्तों दूसरी छूट बराबर एक्स रुपये, एक्स प्रतिशत दोस्तों, सॉरी एक्स प्रतिशत थे। तो दोस्तों यहाँ दूसरी छूट जो है एक्स प्रतिशत हमने मानी थी तो हो जाएगा सौ माइनस एक्स बटा सौ बराबर दोस्तों जो सेलिंग प्राइस क्या था छप्पन रुपये सोलह पैसे। यहाँ से दोस्तों देखिएगा इसको जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ये दोस्तों पाँच से दो बार, ये तेरह, तेरह बार। यहाँ से दोस्तों देखिएगा तेरह इंटू नौ ब्रैकेट में सौ माइनस एक्स बटा दोस्तों दो सौ बराबर छप्पन पॉइंट सोलह। दो सौ से दोस्तों जब आप लोग इसको गुणा करेंगे तो क्या प्राप्त होगा, तेरह इंटू नौ सौ माइनस एक्स बराबर दोस्तों दो छः बारह हासिल एक बारह तीन दो छः बारह दो छः दस ग्यारह, ये हमें दोस्तों प्राप्त होगा ग्यारह हज़ार दो सौ बत्तीस। इसको दोस्तों जब हम लोग इसको तेरह से दोस्तों विभाजित करेंगे उसके बाद दोस्तों हमें प्राप्त क्या होगा देखिएगा, ये दोस्तों सौ माइनस एक्स एक सौ बारह बत्तीस बटा दोस्तों तेरह इंटू नौ। तो दोस्तों नौ से विभाजित करते हैं, नौ कम नौ कम नौ नौ कम नौ दो अठारह अठारह चार छत्तीस छः पैंतालीस छत्तीस चार नौ छत्तीस। इसको दोस्तों आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, एक मिनट देखिए, देखते हैं कुछ गलती तो नहीं हो गई है। छप्पन अनुपात छप्पन पॉइंट सोलह था। इसको दोस्तों कास्ट प्राइस जो इसकी मार्केटिंग प्राइस पैंसठ थी। उसके बाद दोस्तों पहली छूट दस प्रतिशत की हो गई। यहाँ से दोस्तों इसको विभाजित करें हम लोग तो ठीक है, हाँ ये भी ठीक है, जीरो से जीरो चला जाएगा। हाँ दोस्तों तो ये सही है। तो यहाँ देखते हैं दोस्तों नौ से विभाजित किया तो नौ से नौ एक नौ, दो ग्यारह, नौ दूनी अठारह, चार नौ चौक छत्तीस, चार तीन सात नौ अट बात। हाँ ठीक है दोस्तों, तो ग्यारह बारह सौ अड़तालीस ये जाएगा, तेरह से जो विभाजित करेंगे तेरह नाम एक सौ सत्रह और तेरह छः अठहत्तर छियानवे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से सौ माइनस एक्स बराबर क्या आया, छियानवे आएगा। तो एक्स बराबर वैल्यू क्या आएगी, चार। जब सौ से छियानवे माइनस होगा तो एक्स की वैल्यू आएगी चार। तो यहाँ से दोस्तों हमने छूट क्या मानी थी, एक्स मानी थी, तो छूट कितनी होगी दूसरी, चार प्रतिशत की। ऑप्शन नंबर जो डी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो डी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, हमने हमें पहले छूट दी थी दस प्रतिशत की, हमने दूसरी छूट जो है एक्स प्रतिशत की मान ली। अंकित मूल्य कितना था, सूचीबद्ध मूल्य पैंसठ रुपये था। उसके बाद दोस्तों हमने जब पहली दस प्रतिशत की छूट दी तो नब्बे बटा सौ इंटू दूसरी छूट हमने एक्स प्रतिशत की मानी थी तो सौ माइनस एक्स बटा सौ। इधर दोस्तों जब दोनों छूट देने के बाद उसका विक्रय मूल्य कितना होगा, छप्पन रुपये सोलह पैसे। इसको बराबर में रखा हमने, इसको दोस्तों आप लोग विभाजित करेंगे, सॉल्व करेंगे इसको, तो यहाँ से दोस्तों सॉल्व अब करके आपको x की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। X की वैल्यू आएगी चार, तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है इक्यावन नंबर प्रश्न है दोस्तों, एक कक्षा के तीन छात्रों के एक परीक्षा में औसत अंक पच्चीस में से अठारह हैं। दो नए विद्यार्थी परीक्षा देते हैं, वह न्यूनतम अंक कितने हैं जो एक नए छात्र द्वारा प्राप्त किए जा सकते हैं और यह अन्य छात्रों से कम हो तथा पाँचों छात्रों का कुल औसत बढ़कर बीस पहुंच जाए।
तो दोस्तों कह रहा है एक कक्षा के तीन छात्रों के एक परीक्षा में औसत अंक जो हैं वह पच्चीस में से अठारह हैं। यानी दोस्तों जो तीन छात्र हैं उनके औसत क्या है, वह अठारह है, तो कुल मान कितना हो जाएगा, अठारह तिया चौवन। और कह रहा है कि अंत में पाँचों छात्रों का, पाँचों छात्रों का कुल औसत क्या है, बीस है, तो यानी बीस औसत कितना है पाँचों छात्रों का, सौ हो जाएगा। दो नए छात्र जो आए हैं उसमें कह रहा है कि वह न्यूनतम अंक, अंक कितने हैं जो एक नए छात्र द्वारा प्राप्त किए जा सकते हैं। परीक्षा का औसत अंक कितना है, पच्चीस है, ये भी आप लोग ध्यान रखिए। तो इसमें दोस्तों जो दो नए छात्र आए हैं, दो नए छात्र, उनका दोस्तों जो कुल मान है, कुल मान दोस्तों देखते हैं, कुल मान है उनका सौ से जब चौवन घटाएंगे तो आएगा छः और इधर ये चार। तो दोस्तों छियालीस यानी कुल मान दोनों छात्रों का हो गया। और कह रहा है कि वह न्यूनतम अंक कितने हैं जो एक नए छात्र द्वारा प्राप्त किए जा सकते हैं, यानी दो छात्र हैं, हमने माना कि एक छात्र जो है पच्चीस में से पच्चीस सौ अंक प्राप्त कर लेता है, तो दूसरा छात्र जो है वह कितने अंक प्राप्त करेगा, वह इक्कीस अंक प्राप्त करेगा जो दूसरा छात्र है। यानी दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, अठारह जो शुरुआत में तीन छात्र हैं उनके औसत अंक पच्चीस में से अठारह हैं, तो हमने कुल मान कितना निकाला, चौवन। अंत में कह रहा है कि पांचों छात्रों का कुल औसत बढ़कर बीस पहुंच गया, तो यानी कुल मान कितना हो गया, सौ। अब जो दो नए छात्र ये आए हैं, जिसमें जो बढ़त दोस्तों चौवन से सौ हुआ है, बढ़ोतरी जो हुई है वह बढ़ोतरी जो दो नए छात्र आए हैं उन्हीं का दोस्तों होगा, तो उनका कुल मान छियालीस है। और कह रहा है कि वह दोनों छात्रों में न्यूनतम अंक कितने हैं जो एक नए छात्र द्वारा प्राप्त किए जा सकते हैं। तो हमने माना दोस्तों दो छात्र उसमें से एक ने पच्चीस में से पच्चीस अंक प्राप्त किए, तो दूसरा जो छात्र है उसने अंक प्राप्त किए इक्कीस, तो यही दोस्तों कम अंक होंगे। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर जो सी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है बावन नंबर प्रश्न है दोस्तों, पांच लोगों के समूह में पहले तीन और अंतिम दो की आयु के औसत का अनुपात नौ अनुपात सात है, यदि उनकी आयु के औसत का अंतर बारह है तो पांचों लोगों की औसत आयु कितनी होगी। तो दोस्तों इसमें आप लोग पहले जो तीन हैं, पांच लोगों के समूह में पहले तीन और अंतिम दो की आयु की औसत अनुपात, तो पहले जो पहले तीन है दोस्तों इनके औसत कितना है नौ, नौ एक्स दोस्तों। तो पहले तीन का कुल मान अगर दोस्तों देखें तो कुल मान कितना हो जाएगा नौ एक्स इंटू तीन, तो सत्ताईस एक्स बराबर क्या आएगा सत्ताईस एक्स। इधर दोस्तों जो दूसरे दो लोग हैं, दूसरे दो उनका दोस्तों औसत क्या है, सात एक्स। इनका कुल मान कितना होगा, सात एक्स इंटू टू यानी बराबर चौदह एक्स। अब कह रहा है दोस्तों कि यदि उनकी आयु की औसत का अंतर बारह है, यानी दोस्तों नौ एक्स और सात एक्स, इनका अंतर क्या है, निकल कर आया अंतर हमारा दो एक्स और अंतर प्रश्न के अनुसार कह रहा है बारह है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, एक्स की वैल्यू आएगी छः। तो हमें दोस्तों यहाँ से इनकी वैल्यू रखें, सत्ताईस इंटू सत्ताईस इंटू छः कितना आएगा, सत्ताईस इंटू छः आएगा दोस्तों, आप लोग गुणा कीजिएगा तो हमें यहाँ प्राप्त होगा छः सत्ते बयालीस चार और छः दूनी बारह चार सोलह, एक सौ बासठ यहाँ से प्राप्त होगा। और ये चौदह एक्स है, यहाँ से दोस्तों जब हम लोग चौदह की चौदह इसमें दोस्तों एक्स जब इसका मान रखेंगे तो हमें आंसर क्या प्राप्त होगा, चौदह चौदह से छः की गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा चौरासी। तो यहाँ से दोस्तों उन पांचों लोगों की औसत आयु कितनी होगी, तो हमें एक सौ बासठ और चौरासी का जो है योग करना पड़ेगा। योग करने पर क्या प्राप्त होगा, एक सौ बासठ प्लस चौरासी, चार दो छः, आठ छः चौदह, से लगा एक, दो सौ छियालीस। तो प्राप्त क्या करना है, हमें प्राप्त करना है पांचों लोगों की औसत आयु। तो औसत आयु प्राप्त करने के लिए कुल मान बटा कुल व्यक्ति, तो हमें प्राप्त क्या होगा, प्राप्त होगा पाँच चक्कू बीस और पाँच नौ पैंतालीस, पाँच दूना दस, उनचास पॉइंट दो, ये पांचों लोगों की औसत आयु होगी। तो ऑप्शन नंबर जो बी है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें दोस्तों पहले तीन लोगों की औसत आयु हमने अनुपात दिया हुआ है नौ अनुपात सात, तो पहले तीन लोगों की औसत आयु हमने नौ एक्स मानी, उसके बाद इनका कुल मान जब निकाला तो सत्ताईस एक्स आया। उसके बाद जो दूसरे दो हैं उनका दोस्तों अनुपात है सात, हमने सात एक्स माना और कुल वैल्यू इनकी दोस्तों निकल कर आई, जब दो व्यक्तियों की है कुल वैल्यू आई चौदह एक्स। हमें दोस्तों प्राप्त है उनकी, यदि उनकी आयु आयु की औसत का अंतर बारह है तो औसत का अंतर नौ अनुपात सात है। अंतर दोस्तों प्रश्न के अनुसार कितना है दो एक्स, और प्रश्न में दिया है कि अंतर है बारह, तो एक्स की वैल्यू हमें प्राप्त हो गई छः। जिनमें दोस्तों इनका मान रखेंगे तो पहले तीन व्यक्तियों का कुल जो औसत कुल मान आएगा वह एक सौ बासठ आएगा, जो दूसरे दो हैं उनका कुल मान आएगा चौरासी। हमें दोस्तों इनको जोड़कर उसके बटे पाँच करेंगे तो यहाँ से दोस्तों हमें इन पांचों लोगों का जो औसत है वह प्राप्त हो जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है तिरपन नंबर। एक अकेला, ए अकेला एक काम को तीन दिनों में समाप्त कर सकता है, बी अकेला इसी काम को सात दिनों में समाप्त कर सकता है। ए और बी मिलकर दो दिन में काम करते हैं तो काम का कितना हिस्सा शेष बचेगा। तो दोस्तों देखिएगा, ए करेगा तीन दिन में, बी करेगा सात दिन में। इनका कुल कार्य कितना होगा? एलसीएम, एलसीएम जो है वही इनका कुल कार्य होगा। एलसीएम होगा दोस्तों इक्कीस। ए की क्षमता कितनी आएगी? तीन सत्ते इक्कीस और बी की क्षमता सात तीन इक्कीस। तो कह रहा है ए और बी मिलकर दो दिन में काम करते हैं, तो यानी ए और बी, ए और बी का दो दिन का कार्य, दो दिन का कार्य कितना होगा? इनकी क्षमता कितनी है? ए की सात, बी की तीन, तो दोनों की क्षमता कुल हो गई दस। दो दिन में कार्य किया इन्होंने दोस्तों बीस, तो कार्य कुल कितना था? इक्कीस, कुल कार्य समाप्त किया बीस, कार्य कितना बचा? एक, इक्कीस माइनस बीस एक बचा। तो कह रहा है कि काम का कितना हिस्सा शेष बचा, तो हिस्सा बचा दोस्तों एक बटा इक्कीस, क्योंकि दोस्तों कुल काम इक्कीस था और शेष काम एक बचा, तो यानी एक बटा इक्कीस जो हिस्सा है काम का वह शेष बच गया। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर डी जो है एक बटा इक्कीस, यह सही हो जाएगा। आगे देखिएगा, प्रश्न नंबर चौवन है, एक निश्चित साधारण ब्याज की दर पर आठ सौ रुपये की राशि तीन वर्षों में नौ सौ छप्पन हो जाती है। यदि दर को चार प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो निवेश में कितनी वृद्धि होगी? यानी दोस्तों आठ सौ रुपये जो है वह हमें सिम जो पी बराबर कितना है हमारा मूलधन आठ सौ रुपये और मिश्र धन कितना है, मिश्र धन है दोस्तों नौ सौ छप्पन रुपये। ब्याज कितना मिला? ब्याज मिला हमें दोस्तों एक सौ छप्पन रुपये। नौ सौ छप्पन से आठ सौ माइनस करेंगे तो ब्याज हमें मिलेगा एक सौ छप्पन रुपये। समय कितना है? टी बराबर तीन वर्ष। और यहाँ से हमें प्राप्त पहले करना है हम, हमको दोस्तों आर बराबर, तो मान रखेंगे P into R into T बटा सौ। तो पी है आठ सौ मूलधन इंटू दर इंटू टी समय कितना है तीन वर्ष बटा सौ। यहाँ से दोस्तों हमें क्या प्राप्त होगा, बराबर ब्याज हमें प्राप्त है एक सौ छप्पन रुपये। तो दोस्तों ये माइनस करेंगे आठ से आठ आठ और आठ दो आठ सोलह आठ दो दस आठ से विभाजित होगा आठ से दोस्तों आठ से एक आठ और दो दस आठ से दोस्तों रुक जाए तीन तीन पचे पंद्रह तीन दूना छः, आठ से विभाजित नहीं होगा दोस्तों। तो आर बराबर वैल्यू आएगी बावन बटा दो, बावन बटा आठ। यहाँ से दो से विभाजित करेंगे दो चौक आठ, दो दूना चार और दो छंग बारह, ये दो से फिर विभाजित होगा दो दूना चार, तो यहाँ से आएगा तेरह बटे दो, आर बराबर तेरह बटा दो, तो यानी आर बराबर तेरह बटा दो यानी छः पॉइंट पाँच। तो दोस्तों आर हमें यहाँ आर प्राप्त हो गई। अब कह रहा है कि यदि दर को चार प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो निवेश में कितनी वृद्धि होगी। तो अब नई जो दर है, नई दर नई दर दोस्तों हो जाएगी छः पॉइंट पाँच प्लस चार यानी दस पॉइंट पाँच। तो दोस्तों यहाँ से हम लोग दोबारा जो मान निकालेंगे तो P हमें आठ सौ दिया हुआ है, P into are कितना हो गया दस पॉइंट पाँच इंटू टी है तीन वर्ष बटा सौ, ये दोस्तों कैंसिल हो जाएगा। अब गुणा करनी है तो दोस्तों इसको गुणा करेंगे आठ पंचे चालीस, चार होगा आठ एकम आठ इंटू तीन, तीन चौको बारह दो हासिल लगा एक, तीन आठ चौबीस पच्चीस, दो सौ बावन रुपये जो है ब्याज अब प्राप्त होगा। जब चार प्रतिशत दर बढ़ा दी जाएगी तो ब्याज प्राप्त होगा तीन वर्षों में हमें दो सौ बावन रुपये। पहले कितना प्राप्त हो रहा था एक सौ छप्पन रुपये। तो कह रहा है कि निवेश में वृद्धि कितनी होगी, तो वृद्धि के लिए दोस्तों हम लोग घटाएंगे दो सौ बावन से एक सौ छप्पन, बारह से छः बार छः जाए बचेगा। इधर दोस्तों पंद्रह से दोस्तों चौदह से पाँच जाएगा तो चौदह से चौदह से जब दोस्तों पाँच जाएगा तो नौ नौ बचेगा। तो हमें जो निवेश में वृद्धि प्राप्त हुई वह प्राप्त हुई छियानवे रुपये की। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर जो बी है दोस्तों छियानवे रुपये, यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है पचपन नंबर। एक चतुर्भुज की दो भुजाएं सोलह सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर हैं, उनके मध्य का कोण नब्बे डिग्री है। उसकी अन्य भुजाएं, अन्य दोनों भुजाएं पच्चीस बटा दो सेंटीमीटर प्रत्येक हैं। चतुर्भुज के अन्य तीन कोण समकोण नहीं है, चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना है। तो दोस्तों जो चतुर्भुज की दो भुजाएं सोलह सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर हैं, उनके मध्य का कोण नब्बे अंश है। तो दोस्तों हम, हमने माना ये ये दो भुजाएं हैं, एक भुजा दोस्तों उसकी हमने माना ये बारह हो गई, ये सोलह हो गई। कह रहा है इसके मध्य कोण ये नाइन्टी अंश हो गया। उसके बाद दोस्तों ये कर्ण हो जाएगा, उसकी अन्य दो भुजाएं पच्चीस बटा दो यानी तेरह बारह दूनी साढ़े बारह, बारह पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हैं। तो चतुर्भुज के अन्य तीन कोण समकोण नहीं है, यानी दोस्तों ये चतुर्भुज हमारा हो गया, इसकी दो भुजाएं, ये भुजा साढ़े बारह हो गई ये और साढ़े बारह ये हो गई। अब कह रहा है चतुर्भुज के अन्य तीन कोण समकोण नहीं, यहाँ समकोण नहीं है, चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना है। तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें भुजाएं ज्ञात है, लेकिन दोस्तों ये दोस्तों हमने माना ए बी सी और ए डी, यहाँ से दोस्तों हमें ये दोनों जो त्रिभुज बने हैं, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए डी सी, इनको जोड़कर इनका जो क्षेत्रफल है वही दोस्तों जोड़कर हमें चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना पड़ेगा। तो इनका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए इसकी दोस्तों ए सी की लंबाई पहले देखते हैं, ए सी की लंबाई कितनी होगी। विकर्ण, विकर्ण जो है दोस्तों त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में जो ए सी है उसकी लंबाई कितनी होगी, बारह सोलह। ट्रिपलेट आपको पता होगा ट्रिपलेट कितना होता है, बारह सोलह और बीस, तो ये हो जाएगी बीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर ये दोस्तों हो जाएगी ए सी की लंबाई। अब दोस्तों हमें ज्ञात क्या करना है, ज्ञात करना है ए जो डी से इस पर दोस्तों लंब डालेंगे तो हमें अब डी और ये ई मान लेते हैं बिंदु, यहाँ ए सी को ए सी पर लंब गिरता है तो यहाँ से दोस्तों हमें ई की डी ई की लंबाई भी ज्ञात करनी है। तो यहाँ से हम लोग दोस्तों त्रिभुज ए डी सी में डी ई की लंबाई जब ज्ञात करेंगे तो दोस्तों यहाँ से दोस्तों इसको जब डी ई लंब पड़ा तो ये दस हो जाएगी, ये दस हो जाएगी। अब हमें दोस्तों डी ई की लंबाई ज्ञात करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये भी दोस्तों जो त्रिभुज बना है ये देखिएगा, जो ये त्रिभुज है ए डी ये ए डी ई, ये भी समकोण त्रिभुज बन रहा है। तो यहाँ से दोस्तों हम लोग जब डी ई की लंबाई निकालेंगे तो डी ई निकलेगा A C, A C square minus A E, A E square, तो ये हमें डी ई यहाँ से प्राप्त हो जाएगा। देखिएगा ए सी की लंबाई कितनी है, ए सी है दोस्तों पच्चीस बटा दो, पच्चीस बटा दो माइनस ए ई कितनी है दस, ये स्क्वायर हो जाएगी दोस्तों यहाँ से। तो यहाँ से दोस्तों छः सौ पच्चीस बटा दो दूना चार, यहाँ से सौ, तो चार सौ जब इसका एलसीएम तो, तो ये हो जाएगा चार सौ। यहाँ देखिएगा डी ई बराबर क्या होगा, अंडर रूट छः सौ पच्चीस माइनस चार सौ बटा चार। तो यहाँ से जब लंबाई निकलेगी इसकी निकल आएगी दो सौ पच्चीस बटा चार अंडर रूट में, तो मान आएगा कितना पंद्रह बटा दो, यानी साढ़े सात, साढ़े सात सेंटीमीटर लंबाई होगी डी ई की। डी ई की लंबाई कितनी है साढ़े सात। अब हमें दोस्तों दोनों जो त्रिभुज हैं, त्रिभुज A D A B C और ए डी ए डी और सी, इनका दोस्तों जो क्षेत्रफल है वह निकालकर जोड़ देना पड़ेगा। तो हमें दोस्तों चतुर्भुज जो ए डी बी सी है इसका क्षेत्रफल प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों इसका जो त्रिभुज ए बी सी है इसका क्षेत्रफल क्या होगा, एक बटा दो, एक बटा दो ब्रैकेट में दोस्तों आधार इंटू आधार इंटू लंब, तो आधार है बारह इंटू लंब कितना है सोलह, यही दोस्तों प्लस दूसरे त्रिभुज में एक बटा दो आधार, आधार क्या है बीस, लंब कितना है साढ़े सात, साढ़े सात। दोस्तों जोड़ेंगे तो एक बटा दो बारह प्लस सोलह, तो यानी दोस्तों सोलह और बारह अट्ठाईस इंटू एक बटा दो, इधर दोस्तों प्लस एक बटा दो इंटू बीस प्लस सात बटा पाँच है, तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी दोस्तों बीस दो दूना चार पचपन बटा दो, बीस सौ सत्ताईस, सत्ताईस पॉइंट पाँच। तो यहाँ से दोस्तों दो से विभाजित करेंगे चौदह आ जाएगा। इधर दोस्तों जब इसको आप गुणा करेंगे, गुणा करके दोस्तों आप लोग इसको देखिएगा, इसको सॉल्व जब करेंगे तो यहाँ दोस्तों हमें जो थोड़ा स्पेस कम मिल रहा है तो इसका आंसर आप लोग सीधा देख लीजिएगा। आप लोग इसका इसको सॉल्व कीजिएगा, सॉल्व करने पर दोस्तों आपको इसका जो आंसर है वह प्राप्त हो जाएगा एक सौ इकहत्तर। ऑप्शन नंबर जो डी है यह सही हो जाएगा। इसको दोस्तों आप लोग यहाँ से हमें जो सारे मान हैं वह प्राप्त हो चुके हैं। इसमें जो ये लंब है साढ़े सात ये भी प्राप्त हो गया। इसका दोस्तों जो लंब है वह प्राप्त है, आधार भी प्राप्त है। तो यहाँ से दोस्तों इन दोनों जो त्रिभुज हैं ए बी सी और त्रिभुज ए डी सी, इनका जो क्षेत्रफल है वह दोनों निकाल कर आपको केवल जोड़ना पड़ेगा, तो हमें आंसर प्राप्त होगा, आंसर आएगा एक सौ इकहत्तर। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छप्पन। एक घनाभ के भुजाएं एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है, इसका पृष्ठ क्षेत्रफल अट्ठासी सेंटीमीटर है, तो इसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो घनाभ की भुजाएं एक अनुपात दो अनुपात तीन में है, घनाभ का दोस्तों पृष्ठ क्षेत्रफल अट्ठासी है, तो घनाभ का पृष्ठ क्षेत्रफल होता क्या है, होता है दोस्तों लंबाई L B plus B H plus L H. ये हमें दोस्तों इसका जो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। तो यहाँ से दोस्तों आप लोग इस इसमें जब मान रखेंगे तो मान रखने पर दोस्तों हमें क्या प्राप्त होगा, प्राप्त होगा टू इंटू लंबाई एक्स इंटू जो चौड़ाई है वह है टू एक्स प्लस दोस्तों two x into three x plus three x into x. तो यहाँ से देखिएगा दो एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स स्क्वायर, तो दोस्तों तीन दो पाँच, तीन दो पाँच और छः पाँच ग्यारह एक्स स्क्वायर इंटू दो बराबर बाईस एक्स स्क्वायर, बाईस एक्स स्क्वायर ये मान है अट्ठासी का, एक्स स्क्वायर बराबर कितना आएगा चार, एक्स बराबर मान कितना आएगा दो। इसका आयतन ज्ञात करना है तो घनाभ का आयतन क्या होता है, घनाभ का आयतन होता है एल बी एच, एक्स का मान दो है तो इसमें दोस्तों लंबाई इसकी कितनी हो जाएगी एक्स, यानी दोस्तों दो दो दूना चार और दो तिया छः। इसका मान रखेंगे एल बी एच में, आयतन बराबर एल बी एच, तो मान होगा two into four into six, छः चौक चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस सेंटीमीटर क्यूब। ऑप्शन नंबर जो ए है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा सत्तानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित निम्नलिखित विभिन्न मानों की माध्यिका ज्ञात कीजिए। इनकी माध्यिका दोस्तों ज्ञात करनी है। माध्यिका ज्ञात करने के लिए आपको पता होगा जो संख्याएं में दी होती हैं इनको पहले दोस्तों आप लोग बढ़ते क्रम में या आरोही क्रम में लिखेंगे। तो इनको आरोही क्रम में लिखने पर दोस्तों सबसे पहले कौन सी संख्या आएगी, पहली संख्या आएगी ए माइनस तीन पॉइंट पाँच, उसके बाद दोस्तों संख्या आएगी ए माइनस टू पॉइंट पाँच, उसके बाद आएगी सारी दोस्तों A minus three, A minus three, उसके बाद आएगी ए माइनस टू पॉइंट फाइव, उसके बाद आएगी ए माइनस टू, उसके बाद आएगी A plus zero point A plus A minus दोस्तों ए माइनस जीरो पॉइंट पाँच, उसके बाद ए प्लस जीरो पॉइंट पाँच, उसके बाद दोस्तों ए प्लस चार और ए प्लस पाँच। ये हमारी संख्या हो जाएंगी दो तीन चार पाँच। ये दोस्तों ए माइनस ए, ए माइनस तीन पॉइंट पाँच, ए माइनस तीन, A minus two point five, A minus two, उसके बाद A minus zero point five, A plus zero point five, A plus चार और ए प्लस पाँच। इसमें दोस्तों आपको इसकी की माध्यिका जब ज्ञात करनी है, माध्यिका बराबर होता है दोस्तों ये संख्याएं कितनी हैं, संख्याएं हमें प्राप्त हैं, सम संख्याएं हैं, संख्याओं की संख्या है दोस्तों आठ। तो दोस्तों हमें जो बीच की दो संख्याएं होंगी उनका दोस्तों मान लेकर उसे जोड़कर बटा दो करना होता है माध्यिका के लिए। तो बीच की संख्या दोस्तों कौन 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 सी हैं, तो पहले देखेंगे पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी संख्या हम लेंगे। तो चौथी और पांचवी संख्या हमारी है एक बटा एक माइनस दो plus A plus zero point पाँच। तो इनको जब जोड़ेंगे बटा दो करेंगे तो टू ए, टू ए दोस्तों, उसके बाद माइनस टू पॉइंट फाइव बटा दो। तो यहाँ से दोस्तों विभाजित करेंगे तो ए माइनस आएगा दो कम दो वन पॉइंट टू फाइव। तो ये हमें दोस्तों माध्यिका प्राप्त हो जाएगी। ऑप्शन नंबर जो सही होगा ए नंबर। आगे देखिएगा दोस्तों अगला प्रश्न है, अट्ठावन नंबर है, निम्नलिखित पाई रेख कंपनी एक्स वाई जेड द्वारा स्पोर्ट किटों की बिक्री पर दस, जानकारी दर्शाता है। वर्ष 2016 के दौरान प्राप्त राजस्व छत्तीस हज़ार, छत्तीस लाख बयासी हज़ार डॉलर था। तो 2016 में क्रिकेट किट की बिक्री पर के माध्यम से कंपनी एक्स वाई जेड द्वारा कितना राजस्व प्राप्त किया गया? क्रिकेट किट कितनी है दोस्तों? तीस प्रतिशत। तो तीस बटा सौ हंड्रेड इंटू छत्तीस हज़ार, छत्तीस लाख बयासी हज़ार, तो ये कैंसिल हो जाएगा दोस्तों। इनका गुणा करेंगे जब तो दो तीन दूना छः, तीन अट्ठे चौबीस, तीन छः अठारह, दो बीस, तीन तीन दो ग्यारह, तो दोस्तों आएगा ग्यारह लाख चार हज़ार, ग्यारह तीन जीरो, हाँ ग्यारह लाख, ग्यारह लाख चार हज़ार छः सौ डॉलर। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? ग्यारह लाख चार हज़ार छः सौ डॉलर। ऑप्शन नंबर जो ए है दोस्तों यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है फिफ्टी नाइन नंबर। उमा एक टेरेस पार्टी का आयोजन कर रही है, वह कुल अनुमानित व्यय को निम्न पाँच मदों में दिए गए टेबल के अनुसार निर्धारित करती है। व्यय कीमतें व्यय प्रतिशत व्यय ए का है तीस प्रतिशत, दूसरे का है बीस प्रतिशत, तीसरे का दस प्रतिशत, चौथे का पच्चीस प्रतिशत, पाँचवें का पंद्रह प्रतिशत। यदि वह आठ सौ पचास रुपये तीन तीसरे पर दोस्तों व्यय करती है और मद दो और मद पाँच का कुल व्यय कितना है, तो तीसरे पर दोस्तों व्यय करती है दस, तो दस बराबर क्या है आठ सौ पचास। और दूसरे और पाँचवें का प्राप्त करना है, दूसरे का दोस्तों बीस प्रतिशत और पाँचवें का है पंद्रह प्रतिशत, कुल होगा दोस्तों में प्राप्त होगा पैंतीस प्रतिशत। दस बराबर तीन सौ पचास तो पैंतीस प्रतिशत बराबर कितना होगा आठ सौ पचास इंटू पैंतीस अपान दस। तो ये दोस्तों पैंतीस और पचासी की जब आप गुणा करेंगे तो प्राप्त होगा दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर। तो ऑप्शन नंबर दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर ऑप्शन नंबर जो बी है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे देखिएगा, अंतिम प्रश्न आज का हमारा है। एक निजी जिम एक समय स्लॉट में पच्चीस लोगों को समायोजित कर सकता है। इसके उपयोगकर्ताओं के लिए तीन अलग अलग समय स्लॉट हैं और निम्नलिखित चार्ट एक सप्ताह के औसत आगंतुकों को दर्शा रहा है। वह कौन सा दिन है जब वे अधिक सदस्यों को समायोजित नहीं कर सकते? तो एक समय में दोस्तों पच्चीस लोगों को समायोजित किया जा सकता है और स्लॉट तीन है अलग अलग। तो कह रहा है कि अब सप्ताह की एक सप्ताह के औसत आगंतुकों को दर्शा रहा है, वह कौन सा दिन है जब वे अधिक सदस्यों को समायोजित नहीं कर सकते। देखते हैं दोस्तों इनका चार्ट। ये दोस्तों चार्ट दिया हुआ है। तो इसमें दोस्तों सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। तो ये दोस्तों स्लॉट जो दिए हुए इसमें कह रहा है कि किस दिन जो अधिकतम स्लॉट भरे जा सकते हैं, पच्चीस पच्चीस की क्षमता उसकी है। तो कह रहा है किस दिन जो है वह छात्र जो आगंतुक हैं उनको समायोजित नहीं कर सकता है। तो दोस्तों आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा दोस्तों सोमवार को भी वह आगंतुकों को समायोजित कर सकता है क्योंकि उसके पास स्पेस बहुत ज़्यादा है तीनों शिफ्टों में। और मंगलवार को भी दोस्तों समायोजित कर सकता है, बुधवार को भी समायोजित कर सकता है, बृहस्पतिवार को भी दोस्तों समायोजित कर सकता है, शुक्रवार को भी समायोजित कर सकता है, शनिवार को भी समायोजित कर सकता है। लेकिन संडे को दोस्तों उसके सारे स्लॉट जो हैं वह पूरे फुल हैं। तो यह दोस्तों केवल संडे को वह किसी भी व्यक्ति को समायोजित नहीं कर सकता क्योंकि उसके पास पच्चीस ही स्लॉट हैं और पच्चीस ही दोस्तों उसकी क्षमता है और स्लॉट जो तीनों हैं वह दोस्तों भरे हुए हैं। तो ऑप्शन नंबर जो आप सही होगा आपका केवल जो रविवार है वह सही होगा क्योंकि रविवार को वह किसी भी व्यक्ति को समायोजित नहीं कर सकता। ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन रविवार किसमें है, रविवार है बी नंबर, तो बी नंबर ऑप्शन जो है यह बिल्कुल सही हो जाएगा। आशा करता हूँ दोस्तों आज के प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे। तो दोस्तों प्रश्न अगर दोस्तों समझ में आए हों तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।